Hello students, good evening, welcome to my NB classes. आज मैं आपको इसेंशियल मैथमेटिक्स का आईसीएसई बोर्ड चैप्टर का नाम है the unitary method and variation. इसमें टोटल टेन क्वेश्चंस है, वो मैं आज आपको अपने इस वीडियो में सॉल्यूशन इसका सॉल्व करके बताऊंगी और फिर मैं आपको समझाऊंगी भी एक एक करके क्वेश्चंस। तो स्टार्ट करने से पहले आप पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ये बेल आइकन दबाइए, तभी आपको मेरे आने वाले अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशंस मिल सकेगा। मेरा नोट, मेरा जो वीडियोस है वो मिस ना हो तो इसलिए आप बेल आइकन ज़रूर दबाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में भी लिखिए कि आपको कौन से चैप्टर का वीडियो चाहिए। मैं कोशिश करूँगी कि आ, मैं अपने इस चैनल में लाने की। तो चलिए शुरुआत करते हैं the unitary method and variation. Now see the first question. If seven K G of sugar cost rupees one forty, find the cost of ten K G of sugar. सात के जी का दाम एक सौ चालीस रुपये है, तो एक के जी का दाम तो कम होगा और दस के जी खरीदना है तो ज़्यादा दाम हो जाएगा, यानी कि रुपीज़ टू हंड्रेड। आप लोगों ने बचपन से Unitary Method तो पढ़ा ही होगा, तो बस वैसा ही क्वेश्चन है और काफ़ी इजी है। तो चलिए आगे देखते हैं question number two. If fourteen metre of cloth cost rupees three thousand eight hundred sixty four, how much will twenty four metre of cloth cost? चौदह मीटर का दाम इतना है, एक मीटर का दाम तो कम होगा, तो ट्वेंटी फोर मीटर का दाम तो ज़्यादा ही होगा, तो आंसर आ जाएगा six thousand six hundred and twenty four. चलिए नेक्स्ट नंबर टू का वन देखते हैं। If thirty pens cost rupees seven hundred fifty, how many pens will cost rupees one thousand? तीस पेन का दाम इतना है, तो आपको यहाँ पर जस्ट ऑपोजिट किया है, ठीक है। तो कितने पेन का दाम एक हज़ार होगा? तो यहाँ पर देखिए thirty pens cost rupees seven fifty, one pen का दाम सेवन फिफ्टी बाई थर्टी यानी कि पच्चीस रुपया हो गया। तो जब आपको पता है कि एक पेन का दाम पच्चीस रुपया है, तो एक हज़ार रुपये में कितने पेन आएंगे? तो total cost by one pen, ये आपको पता होगा, बचपन से पढ़ रहे हो बहुत पहले से, कि वन थाउजेंड टोटल हो जाएगा और नीचे सिंगल पेन का प्राइस यानी कि टोटल बाय सिंगल पेन, ठीक है। तो ये निकल जाएगा फोर्टी पेन्स, तो यानी कि फोर्टी पेन्स जो आएगा वन थाउजेंड रुपीज़ में। Now come to number two. If six copies of a newspaper cost rupees twenty-one, how many copies will cost rupees seventy? Six copies cost rupees twenty-one, one copy का दाम twenty-one by six. Now if cost of one copy is rupees twenty-one by six, then for rupees seventy we can buy seventy by twenty-one by six, that is twenty copies. तो आंसर मेरा आ जाएगा ट्वेंटी कॉपीज, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं थ्री नंबर की तरफ। A dry cleaner charges rupees forty to wash two shirts, ठीक है। What will be the charge for washing eleven shirts? तो दो शर्ट का दाम चालीस रुपया है, एक शर्ट का दाम बीस रुपया चार्ज है, तो ग्यारह शर्ट का दाम तो ज़्यादा होगा, यानी कि रुपीज़ टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी।
चलिए number two, a hotel charges rupees three thousand five hundred for a stay of ten days, how much will it charge for a stay of one week. तो यहाँ टेन डेज होटल चार्ज हो गया three thousand five hundred, one day hotel charge हो गया थ्री हंड्रेड फिफ्टी, तो सेवन डेज होटल चार्ज कितना हो जाएगा two thousand four hundred and fifty. Now come to question number four, a watch loses twenty seconds in four days, how many seconds does it lose in a week. तो बोल रहा है कि आंसर इस तरह होगा, watch loss twenty seconds in four days, चार दिन में ट्वेंटी सेकेंड्स कम हो जाते हैं, तो एक दिन में कितना होगा twenty by four that is five seconds हो जाएगा। डे इन वन वीक, तो एक हफ्ते में कितना होगा, एक हफ्ते में बोला है कि सात दिन, एक डेज इन वन वीक मतलब सेवन डेज, यानी कि तो time lost in seven days equal to five into seven that is thirty five seconds, यानी कि सात हफ्ते में थर्टी फाइव सेकेंड्स कम हो जाएंगे। चलिए question number five, a car consumes fifteen litres of petrol to cover two seventy kilometre, how much petrol will it consume to cover one eighty kilometre. तो देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है कि litres of petrol consumed by car in two seventy kilometre that is fifteen litre, यानी फिफ्टीन लीटर में दो सौ सत्तर किलोमीटर चलता है, वन किलोमीटर में फिफ्टीन बाय टू सेवेंटी लीटर होगा। तो यहाँ पर बोल रहा है वन एटी किलोमीटर में, यानी कि fifteen by two seventy into one eighty that is ten litre का यूज हो रहा है, ठीक है, यानी कि एक सौ अस्सी किलोमीटर में दस लीटर पेट्रोल यूज हो रहा है, ठीक है। इसी का फाइव का टू देखते हैं। If the cost of petrol is rupees forty two per litre, what will be the expenditure on petrol when the car covers three sixty kilometre. अभी आपने ऊपर सॉल्व किया कि वन एटी किलोमीटर में टेन लीटर था, ठीक है, मैंने यहाँ पर लिखा है, तो तीन सौ साठ किलोमीटर यानी कि एक सौ अस्सी का दुगना हो गया, तो मतलब कि दुगना लीटर पेट्रोल का जरूरत पड़ेगा, यानी कि ten into two that is twenty litre of petrol चाहिए। जब एक सौ अस्सी में दस लीटर पेट्रोल तो तीन सौ साठ में बीस लीटर पेट्रोल, क्योंकि एक सौ अस्सी का दुगना है तो दस लीटर का भी दुगना, यानी कि बीस लीटर ऑफ पेट्रोल। तो देखिए यहाँ पर cost of one litre of petrol दिया हुआ था आपका क्वेश्चन में फोर्टी टू रुपीज़ है, तो ट्वेंटी लीटर पेट्रोल का दाम कितना हो जाएगा रुपीज़ एट हंड्रेड फोर्टी, यानी कि तीन सौ साठ किलोमीटर तक चलेगा, जिसके लिए ट्वेंटी लीटर्स पेट्रोल चाहिए, तो यानी कि आठ सौ चालीस रुपया खर्च करना पड़ेगा। चलिए सिक्स का one, three man do a job in eight days, how long will four man take to finish the job. तो देखिए कैसे बनेगा, time taken by three man eight days, time taken by one man to finish the job, यानी कि एक आदमी अगर कोई काम को ख़त्म करे तो उसको ज़्यादा दिन लगेगा, यानी कि कम आदमी है तो ज़्यादा टाइम लगेगा। Eight into three, time taken by four man, अब चार आदमी उस जॉब को ख़त्म करेगा तो कम दिन लगेगा, तो twenty four by four that is six days.
सिक्स का two, fifteen workers can repair a road in twenty four days, how long will it take to take for nine workers to repair the road. पंद्रह आदमी को चौबीस दिन लगता है उस रोड को रिपेयर करने में, एक आदमी को और ज़्यादा दिन लगेगा तो नौ आदमी को कम दिन लगेगा, यानी कि twenty four into fifteen by nine that is forty days. आप क्वेश्चंस को ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, प्रैक्टिकल होके समझिएगा, तभी आपको समझ में आने वाला है। Now come to question number seven, twelve man can complete a job in fifteen days, how many man will be required to finish the work in nine days. तो ट्वेल्व मैन को पंद्रह दिन लगता है, एक आदमी को पंद्रह गुना बारह यानी कि ज़्यादा दिन लगेगा उस काम को ख़त्म करने में, क्योंकि वही काम एक आदमी करेगा तो ज़्यादा दिन ही लगेगा। तो नौ दिन में, नौ दिन में कितने आदमी लगेंगे, यानी कि fifteen into twelve by nine that is twenty man लगेंगे। ठीक है, ये आपका जस्ट ऑपोजिट दिया हुआ है, क्योंकि आपका क्वेश्चंस में पहले रहता था कि बारह आदमी को पंद्रह दिन लगता था, एक आदमी को इतना दिन, तो बीस आदमी को कितना लगता था, यानी कि वो दिन निकालना पड़ता था। लेकिन आपका यहाँ पर डेज दिया हुआ है तो आपको मैन निकालना है, तो डेज नीचे लिख दोगे आप तो आपका मैन निकल जाएगा। पहले आप ट्वेंटी नीचे लिखते थे तो आप डेज निकालते थे, तो बस जस्ट ऑपोजिट दिया हुआ है, इसलिए कंफ्यूज मत कीजिएगा बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं, eight number question number eight, eight people consume a stock of food in thirty days, how many people will consume the stock of food in twenty days. इसको मैंने दो प्रोसेस से बनाया है, तो आपको जो प्रोसेस इजी लगे, जिससे आपको समझ में आप वैसे बनाना। In thirty days food stock of food is eaten by eight people. ठीक है, तीस दिन में, आ, तीस दिन का जो खाना है वो आठ लोग ख़त्म करते हैं, तो एक दिन में उस ज़्यादा लोग हो जाएगा, उसके लिए ज़्यादा खाना हो जाएगा। तो बीस दिन में thirty into eight by twenty that is twelve people. आगे दूसरा प्रोसेस देख, देखते हैं, इसमें क्या कहा गया है कि eight people consume food in thirty days, आठ लोग जो है तीस दिन में उस खाने को ख़त्म करते हैं, स्टॉक ऑफ फूड को। एक आदमी उसी खाने को खाएगा तो ज़्यादा दिन लगेगा उस खाने को ख़त्म करने में। तो आपको क्या करना है, एक्स पीपल, यानी कि मैंने ऐसे माना है, आपको बनाना वैसे ही है, लेकिन मैं समझा रही हूँ आपको कि एक्स पीपल यानी कि वो पीपल निकालना है आपको, how many people will consume, यानी कितने लोग उस खाना को खाएंगे, ठीक है, जितना आपको बीस दिन लगेगा। तो आपका ट्वेंटी डेज दिया हुआ है, ठीक है, जैसे आप यहाँ पर करते थे thirty into eight by twelve, twelve days twelve people रहता था, आप डेज निकालते थे, तो यहाँ पर आपका डेज दिया हुआ है, यानी कि thirty into eight by twenty that is twelve people हो जाएगा, यानी कि उस खाना को कंज्यूम करने में मतलब बारह पीपल लगेंगे। ठीक है, तो आपको क्या बोला गया यहाँ पर कि बीस दिन में, बी क्वेश्चन आप देखिएगा, बीस दिन में कितने लोग उस खाना को ख़त्म करेंगे बीस दिन में। ठीक है, आपको पहले क्वेश्चन में कह दिए, समझने की कोशिश कीजिएगा बच्चों कि आठ लोग जो है उस खाना को तीस दिन में ख़त्म कर रहे हैं, एक आदमी अगर उसी खाना को ख़त्म करेगा तो उसको ज़्यादा टाइम लगेगा, तो कितने आदमी उस खाना को कंज्यूम करने में 20 दिन लगाएंगे, 20 दिन लगाने वाले। तो आपको यहाँ डेज दिया हुआ है, पहले आपका पीपल दिया हुआ रहता था, तो आपका यहाँ डेज दिया हुआ, जस्ट ऑपोजिट है, 7 और 8 जस्ट उसको ऑपोजिट है, जैसे आप फॉर्मेट में निकालते थे। Now come to question number 9. A hostel has enough food to feed 250 students for 30 days. How long will the food last for 300 students? 250 बच्चों के लिए खाना जो है 30 दिन तक है। एक बच्चा उस खाना को खाएगा तो उसको ज़्यादा दिन लगेगा, यानी कि उसके लिए ज़्यादा खाना हो गया। तो 300 बच्चों के लिए वही खाना कम पड़ जाएगा, यानी कि कितने दिन के लिए होगा ये पूछ रहा है आपका। जब 250 बच्चे उस खाना को खाएंगे तो 30 दिन में ख़त्म होता है। एक बच्चा अगर खाना खाएगा तो उसको ज़्यादा दिन लगेगा उस खाने को ख़त्म करने के लिए, ज़्यादा दिन डेज लिखा हुआ है। 300 बच्चे हो गए और खाना उतना ही है तो उसको तो कम दिन यानी कि 25 डेज ही लगेगा, है ना। खाना जल्दी ख़त्म हो जाएगा क्योंकि बच्चे की क्वांटिटी यहाँ बढ़ गई है। पहले 250 थी, अभी 300 हो गई है। बच्चे बढ़ गए हैं, खाना उतना ही है, तो दिन आपका घटेगा ही, है ना, क्योंकि बच्चे बढ़ गए ना तो खाना तो जल्दी ख़त्म होगा। चलिए next number 2, 64 children at a camp have provisions for 9 days. 8 more children join the camp. How long will the provisions last? 64 बच्चों के लिए खाना 9 दिन तक के लिए है, एक बच्चे के लिए ज़्यादा दिन हो जाएगा। तो यहाँ पर बोला 8 मोर चिल्ड्रन ज्वाइन किया, यानी कि 64 में 8 और जोड़ेंगे तो 64 प्लस 8 that is 72 children. तो 72 बच्चों के लिए वो खाना कितना दिन तक चलेगा? 8 दिन, क्योंकि बच्चे बढ़ गए हैं। जो पहले 9 दिन तक खाना चल रहा था वही खाना अब जो है 8 दिन में ही ख़त्म हो जाएगा क्योंकि बच्चे बढ़ गए हैं। ठीक है, चलिए last question number 10। Aditi has enough money for 6 weeks of holidaying if she spends 1400 rupees per week. How long will the money last if she spends 1050 per week? Money for 1 week, 1 week के लिए उसके पास इतना पैसा है, 6 वीक के लिए इतना पैसा हो जाएगा। अगर वो 1050 पर वीक में खर्च कर रही है तो नंबर ऑफ डेज कितने लगेंगे, यानी कि टोटल मनी विल लास्ट कब तक चलेगा? 8400 बाय 1050 that is 8 वीक्स। तो आपका इस तरह से ये सॉल्यूशन 10 का हुआ। आई होप स्टूडेंट्स आपको ये सारे सॉल्यूशंस आपकी स्टडीज़ में ज़रूर हेल्प करे होंगे। तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि मुझे भी आपसे सपोर्ट मिलते रहे और मैं, मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस बना सकूं। तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाइए मेरा वीडियोस पाने के लिए और देखते रहिए NB CLASSES, कमेंट करें। Keep watching NB CLASSES. Thank you, bye bye.